हेलो एव्रिवान वेल्कम टू रानी स्गूर्ट फूड आज हम मैगी बनाएंगे पैंग को मैने पहले से गरम रखा है गैस का फिलेम बड़ा कर लेते हैं एक छोटा चमस तेल डालेंगे तेल गरम हो चुका है दो चुटकी उतना जीरा डालेंगे गैस का फिलेम कम कर लेंगे एक छोटे सा इसकी प्यास को मैने बारी कट कर लिया है वो डालेंगे एक हरी मिर्ज को मैंने टुकडे कर लिये है वो डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे एक छोटे साइस की टमाटर को मैंने बारी कट कर लिया है वो डालेंगे गैस का फिलेम थोड़ा बड़ा कर लियेंगे थोड़ा शहरा धनिया दा लियेंगे मैं मैगी आस दो पॉकिट बना रही हूँ तो इसने मैं इसका मसाला एक इसमें डालूंगी अच्छे से मिक्स करेंगे गैस का फ्लेम कम कर लेंगे दो चुटकी नमक डालेंगे गैस का फ्लेम थोड़ा बड़ा कर लेंगे दो कप पानी डालेंगे ये दूसरा कप पानी को उबाल आने देंगे पानी में उबाल आ रहा है गैस का फ्लेम थोड़ा कम कर लेंगे ये दूसरी पॉकिट का मसाला इसमें डाल देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे गैस का फ्लेम फिर से बड़ा कर लेंगे अब ये जो मैगी है मैं इसे बीच से तोड लूँगी बस इस तरह से आप चाहिए तो पूरी भी दाल सकते हैं बहुत लंबे लंबे नूडल्स हो जाएंगे ये भी वैसे काफी लंबे ही होंगे लेकिन ठीक टाक होंगे वैसे मैगी दो मिनिक में नहीं बनती है चलिए इसे पकने देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया दालेंगे ये बन गई मेरे स्टाइल की जूसी जूसी मैगी चलिए इसे गर्मा गरम परोस्ते है